दोस्तों स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में और इस नए वीडियो में बात करेंगे मास्टर क्लास की जो सीरीज चल रही है उसके पार्ट टू के ऊपर। फ्रेंड्स ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। जैसा कि मेरा प्रॉमिस है, ये वीडियो फ्री ऑफ कॉस्ट मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, जो कि पूरी तरह से इक्विवेलेंट है पेड कोर्सेज के। आप इस वीडियो की सीरीज में बने रहिए और देखते रहिए कि किस तरह से आपको बेनिफिट होता है, चाहे आप बिगिनर हो या फिर प्रो सीखना चाहते हो, सब कुछ इस वीडियो में आता रहेगा। चलिए आज के वीडियो में बात करते हैं एक नए टॉपिक पे, एक नया बेसिक टॉपिक। आइए तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए शेयर, शेयर क्या होता है? क्या आपने इसके बारे में कभी सोचा है कि शेयर क्या होता है? सभी लोग शेयर में निवेश करते हैं, निवेश करना चाहते हैं, लेकिन क्या जानते हैं वो कि शेयर होता क्या है वास्तव में? मुझे लगता है कि 100 में 90% लोग जो है वो फेल होंगे ये बताने में कि शेयर क्या होता है। बस आप एक बेसिक चीज जानिए। आप जानते हैं कैपिटल क्या होता है? कैपिटल यानी कि अगर इसको हिंदी में हम बात करें तो हिंदी में इसको बोलते हैं पूंजी। वो पैसा जो कि आप अपने बिजनेस में ले करके आते हैं उसको बोलते हैं पूंजी, राइट फ्रेंड्स। तो पूंजी आप समझ गए, यानी कि कैपिटल आप समझ गए। तो कैपिटल ये चीज हो गई कि पूरा का पूरा पैसा जो आप आप बिजनेस में लगाते हैं और उस पैसे को हम कहते हैं कैपिटल। अब जहां तक सवाल ये होता है कंपनी फॉर्म ऑफ बिजनेस का, देखिए एक तो होता है सोल प्रोपराइटरशिप जो कि आप खुद कोई भी चीज खुल सकते हैं, एक होता है पार्टनरशिप, और तीसरा जो फॉर्म ऑफ बिजनेस होता है कंपनी। तो कंपनी में क्या होता है कि जो कैपिटल होता है ना फ्रेंड्स, उसको बराबर बराबर भागों में विभाजित कर दिया जाता है। वो कैसे होता है? अब जैसे कि मान लीजिए कि आपने एक लाख रुपए से बिजनेस शुरू किया। अब जैसे कि मान लीजिए कि आपने एक करोड़ रुपए से बिजनेस को शुरू किया, यानी कि आप एक करोड़ रुपया क्या लेकर के आए, कैपिटल लेकर के आए, अपना खुद का लेकर के आए। मान लीजिए कोई भी लोन वगैरह आपने नहीं लिया हुआ है, तो ये हो गया एक करोड़ रुपए का कैपिटल। अब इसी एक करोड़ को एक करोड़ भाग में, एक करोड़ को एक करोड़ भाग में विभाजित किया जाएगा, तो एक शेयर का जो वैल्यू होगा वो क्या होगा फ्रेंड्स, वो होगा एक रुपया, राइट ना, क्योंकि आपने उसके शेयर को विभाजित किया एक करोड़ भाग में। अगर इसी को हम दस लाख भाग में विभाजित करेंगे तो यहां पर ये जो कीमत हो जाएगी ना एक शेयर की, वो हो जाएगी दस रुपए, राइट। तो जो ये दस रुपया या फिर एक रुपया है ना, ये जब कंपनी शुरू होती है तो प्रमोटर डिसाइड करते हैं कि उसको अपने कैपिटल को कितने भाग में विभाजित करना है। तो एक जो भाग है उसी को कहते हैं शेयर, भाग शेयर, ये याद रखिएगा, भाग या शेयर, किसका भाग या किसका शेयर, ये याद रखिएगा कि कैपिटल का भाग या कैपिटल का शेयर, जो कंपनी का कैपिटल है, राइट फ्रेंड्स, ये याद रखिएगा आप। शेयर क्या होता है? कैपिटल का एक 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 यूनिट, राइट, और उसी का ट्रेडिंग होता है। अभी हम लोग आएंगे सब चीजों पे के ऊपर ध्यान से देखेंगे। तो share it's a part of capital of a company, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि कैपिटल को, कंपनी के कैपिटल को उसको जब हम विभाजित करते हैं, डिवाइड करते हैं, कौन डिवाइड करता है? प्रमोटर डिवाइड करते हैं। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि प्रमोटर कौन होते हैं। प्रमोटर वो होते हैं जो कि बिजनेस को शुरू करते हैं। अब जब हम इस भाग को यानी कि शेयर को खरीदते हैं, अगर इस शुद्ध चीज को हम बात करें, अगर हम अपनी भाषा में अगर इसको बात करें तो इसको बोलते हैं अंश, राइट। किसका अंश है ये? पूंजी का अंश है, यानी कि कैपिटल का, वो पैसा जिससे कि बिजनेस को शुरू किया जाता है। ध्यान रखिए, वो पैसा जिससे कि बिजनेस को शुरू किया जाता है वो ही बराबर बराबर भागों में विभाजित होता है और एक अंश को यानी एक भाग को आप क्या कहेंगे? शेयर कहेंगे। और जब आप उस शेयर को ले लेते हैं तो आप क्या हो जाते हैं? Share holder. याद रखिए, आपने क्या लिया है? शेयर लिया है। लास्ट वीडियो में ना मैं आपको बताया था कि आप शेयर नहीं लेते हैं, आप इनडायरेक्टली बिजनेस लेते हैं। डायरेक्टली आपको शेयर मिलता है, लेकिन आप इनडायरेक्टली क्या लेते हैं? बिजनेस लेते हैं। अब फ्रेंड्स देखिए, एक एग्जांपल के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूं कि जिस, जैसे कि एक कंपनी है, मान लीजिए कि उसके पास है 10 लाख शेयर्स, 10 लाख शेयर्स। अब प्रमोटर ने उसमें से 1 लाख शेयर जो है वो इशू कर दिए, मान के चलिए आईपीओ में इशू कर दिया या फिर प्राइवेट प्लेसमेंट कर दिया, तो वो क्या हो जाएगा? उस पूरी की पूरी कैपिटल का कितना परसेंट हो गया? 10%। अब प्रमोटर की हिस्सेदारी क्या हो जाएगी? 90%, और बाकी लोग आ जाएंगे इस कंपनी के अंदर 10%। क्यों ऐसा किया? पैसे की जरूरत होगी, कंपनी ग्रोथ करना हो, और कभी-कभी प्रमोटर जो है चाहते हैं कि उन्हें अब इस बिजनेस से थोड़ा सा पैसा निकाल लेना चाहिए, तो वो नए निवेशकों को बुलाते हैं। Why does a company issue a share to others? सवाल अब आपके मन में ये आ रहा होगा, जैसा कि मैंने अभी लास्ट एग्जांपल में बताया कि 10 लाख शेयर था और 10 लाख शेयर्स में से 1 लाख शेयर जो है वो इशू किया गया, तो ऐसा क्यों है हो रहा है फ्रेंड्स? आपको क्या इसके बारे में कोई आइडिया है? अगर नहीं है तो मैं आपको बताता हूं। देखिए, इसके दो रीजन होते हैं। पहला रीजन ये होता है कि कंपनी जो है अब और ग्रोथ करना चाहती है, तो कंपनी क्या करती है? कंपनी फ्रेश शेयर इशू करती है। ये शेयर प्रमोटर नहीं जारी करेगा, ये ध्यान रखिएगा। फ्रेश शेयर इशू जब होता है तो पैसा कंपनी के जेब में, कंपनी के पॉकेट में जाता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि कंपनी के पास मान के चलिए कि अगर 10 लाख शेयर ऑलरेडी है या 10 करोड़ शेयर ऑलरेडी है, तो कंपनी जब फ्रेश शेयर इशू करेगी तो मान के चलिए कि 1 करोड़ शेयर और ज्यादा सृजित होगा, यानी शेयर कैपिटल की और बढ़ाया जाता है और इस पर मांगा जाता है सबसे सब्सक्रिप्शन, राइट। ये एक चीज क्लियर हुआ आपको, कंपनी क्यों शेयर इशू करती है? पहला रीजन ग्रोथ के लिए, और ग्रोथ करने के लिए क्या करेगी? ग्रोथ के लिए कंपनी के पास अगर पैसा चाहिए तो उसको फ्रेश इशू जारी करना होगा। ये ध्यान रखिए, फ्रेश इशू आपको जारी करना होगा। दूसरा रीजन, दूसरा रीजन फ्रेंड्स ये होता है कि प्रमोटर जो है अपने शेयर बेचते हैं। प्रमोटर अपने शेयर जब बेचते हैं तो ये पैसा प्रमोटर के जेब में जाता है।
ये याद रखिएगा आपको। जैसे मान लीजिए अगर किसी कंपनी का पूरा का पूरा होल्डिंग वो प्रमोटर के पास है और प्रमोटर 10% उसमें से अपनी होल्डिंग निकाल के लेके जा रहे हैं, बेच रहे हैं मतलब अपना शेयर, तो ये जो भी पैसा इनको मिलेगा ये इनके पास जाएगा, कंपनी के पास नहीं जाएगा। अब उनकी हिस्सेदारी क्या हो जाएगी, 90% रह जाएगी और 10% कोई और आ जाएगा कंपनी के अंदर। तो जैसा कि मैंने कहा कि अब प्रमोटर्स ने बेचा तो अब नए शेयर होल्डर्स आ जाएंगे। दो केसेस में नए शेयर होल्डर्स आते हैं जैसा कि आपने देखा, पहला फ्रेश इशू में और दूसरा जबकि प्रमोटर खुद बेच रहे हैं। दोनों ही केसेस में नए शेयर होल्डर आते हैं और प्रमोटर की हिस्सेदारी कंपनी में क्या हो जाएगी, गिर जाएगी। अब देखिए ये जो ट्रांसफर होता है कहां होता है, किस तरह के मार्केट में होता है, इस मार्केट को हम बोलते हैं प्राइमरी मार्केट, प्राथमिक बाजार, जहां पर कि कंपनी है और सामने कौन है, इन्वेस्टर्स हैं। याद रखिए इन्वेस्टर्स हैं सामने। Broadly primary market comprises of initial public offering. Primary market में जो चीजें होती हैं वो मुख्य रूप से क्या होती हैं, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, आपने नाम सुना होगा आईपीओ। कंपनी जब पहली बार शेयर इशू करती है तो उसको बोलते हैं आईपीओ। तो बहुत सारी आईपीओ आप देखे होंगे। उसके बाद फॉलो ऑन पब्लिक ऑफरिंग, एक बार शेयर आ गया, दूसरी बार फिर से आ रहा है तो उसको बोलेंगे फॉलो ऑन पब्लिक ऑफरिंग। इसको बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में एफपीओ। जैसा कि आपने देखा होगा आइडिया का, आइडिया वोडाफोन का एफपीओ आया था, तो ये चीज उसका एग्जाम्पल है। अब एक इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको बताना चाहूंगा फ्रेंड्स कि कौन प्राइमरी मार्केट में शेयर खरीदने के लिए आता है। तो दो प्रकार के ब्रॉडर इन्वेस्टर्स होते हैं, इनको पार्टिसिपेंट्स भी बोलते हैं, मार्केट के पार्टिसिपेंट। एक होते हैं रिटेलर्स, ठीक है, रिटेलर्स। रिटेलर्स कौन है? जनता, पब्लिक, ठीक है, जो कि कम पैसा लगाती है बाजार में। मान के चलिए 2 लाख रुपए और 10 लाख रुपए तक के लोग भी आते हैं, मतलब आम जनता, मोटा मोटी ये आप जान के चलिए। दूसरा है इंस्टीट्यूशनल, यानी कि इंस्टीट्यूशंस, इंस्टीट्यूशनल्स, ठीक है, संस्थागत निवेशक, इनको बोलते हैं संस्थागत निवेशक, ठीक है। संस्थागत निवेशकों में कौन कौन आते हैं? जैसे बैंक हो गया, इंश्योरेंस कंपनी हो गई, आपके म्यूचुअल फंड कंपनियां हो गई, तो ये सब संस्थागत हैं, ये संस्थाएं हैं, कंपनियां हैं, इनके पास करोड़ों करोड़ों रुपया होते हैं, ठीक है। इनको हम दो कैटेगरी में बांट रहे हैं। एक तो हो गया डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, जिसको शॉर्ट फॉर्म में आपने नाम सुना होगा डीआईआई, यानी कि भारत की अगर बात करें तो भारत की कंपनियां, जैसे इंश्योरेंस में एलआईसी हो गया, ICICI prudential, HDFC, mutual fund में भी इसी तरह की कंपनियां हैं, और इंश्योरेंस में भी हो गया आपका एलआईसी। तो बैंकिंग कंपनियों की बात की जाए तो एसबीआई, आईसीआईसीआई, ये सारी कंपनियां हो गई, ठीक है। तो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स और दूसरी तरफ विदेशी संस्थागत निवेशक, यानी भारत के बाहर की जो संस्थागत निवेशक हैं वो जब आते हैं बाजार में पैसा लगाते हैं, प्राइमरी मार्केट का हिस्सा वो बन जाते हैं। अब दूसरा एक आपको मैं इशू यहां दिखाना चाहता हूं कि अब जबकि ये हो गया, यानी कि कंपनी ने अपना शेयर बेचा, तो प्रमोटर अपना शेयर बेच रहा है, कंपनी शेयर बेच रही है, तो होता क्या है, नए निवेशक जो है आ जाते हैं कंपनी के अंदर। नए निवेशक दो कैटेगरी के आ जाते हैं कंपनी के अंदर, एक हो गए रिटेलर और दूसरे हो गए इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स। दो प्रकार के निवेशक आ गए। उनके आने के बाद क्या होगा, retailers and institutionals have provided funds to company. उन्होंने क्या किया, उन्होंने कंपनी को पैसा दिया और उसके बदले उनको क्या मिला, उनको मिला कंपनी में हिस्सेदारी, यानी कि कंपनी में शेयर्स। ध्यान रखिए, एकदम बेसिक मैं बता रहा हूं। अब what if क्या हो कि रिटेल इंस्टीट्यूशनल दोनों ही प्रकार के निवेशक वांट, यहां पे मैं भूल गया हूं, वांट फंड, अपना पैसा चाहते हैं, और तो क्या ये जो शेयर उनको मिला है वो कंपनी में बेच सकते हैं? कंपनी ने तो आपको क्या बनाया, शेयर होल्डर बनाया, आपको हिस्सेदार बनाया कि आइए बिजनेस में हिस्सा लीजिए और उसका प्रॉफिट जो होगा उसका एंजॉय करिए, उसको डिविडेंड बोलते हैं, उसको एंजॉय करिए आप। लेकिन अब आपको चाहिए पैसा, तो क्या कम, आप, आप एज अ शेयर होल्डर उसके बाद आप कंपनी के पास जाएंगे कि मेरा, मेरा शेयर ले लो और पैसा दे दो? कंपनी क्या बोलेगी? कंपनी बोलेगी कि मैंने तो पैसा इन्वेस्ट कर दिया, मेरे पास पैसा नहीं है, और जो भी निवेश से जो भी प्रॉफिट होगा आप उसके हिस्सेदार हैं, मैं आपको शेयर, आपका शेयर नहीं ले सकता, थैंक यू वेरी मच। अब क्या होगा, क्वेश्चन क्या है, आपको शेयर बेचना, आप क्या करेंगे? Who will buy it, कौन खरीदेगा? कंपनी ने कहा नो। तो इसके लिए बाजार होता है, इसके लिए बाजार होता है, यानी कि आपके पास किसी कंपनी का शेयर है, आप उससे बेचना चाहते हैं, देयर इज अ मार्केट, उस मार्केट को बोलते हैं सेकेंडरी मार्केट, द्वितीयक बाजार। ठीक है, भारत में दो बाजार हैं, आप जानते हैं, NSE national stock exchange, BSE Bombay stock exchange. दोनों बाजार में आपको जाने की जरूरत नहीं है, ऑनलाइन आप कोई भी शेयर खरीद भी सकते हैं कंपनी से डायरेक्ट, और उसे डायरेक्ट ऑनलाइन सेकेंडरी मार्केट में बेच सकते हैं। जब आईपीओ आता है फ्रेंड्स तो क्या होता है, हर कंपनी का जो शेयर होता है उसको इन दोनों ही बाजार में लिस्ट कराना होता है। एक्सचेंज, एक्सचेंज क्यों बोलते हैं इसको, क्योंकि यहां पर सेल और बाय दोनों का काम होता है, यानी कि बदलाव का काम होता है। तो शेयर लिस्टेड हो गया, आपका आईपीओ आया, शेयर लिस्टेड होगा, अब यहां पे आके बेचिए आप, खरीदने वाले भी हैं वहां पे। ठीक है, तो जब कोई भी whenever anyone wants to sell can sell and exit, कोई भी जो बेचना चाहता है वो बेच सकता है और एग्जिट हो सकता है। कोई भी उसी तरह से जो खरीदना चाहता है वो खरीद के उसको रिटेन कर सकता है, निवेशक बन सकता है। तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको ये वीडियो शेयर बाजार क्या है, शेयर क्या है, शेयर प्राइमरी मार्केट क्या है, सेकेंडरी मार्केट क्या है, इस पर आपको पूरी क्लियरिटी देने में सफल रहा होगा। फ्रेंड्स वीडियो अगर अच्छा लगे तो आप एक लाइक जरूर करिए, शेयर जरूर करिए ताकि और भी लोगों को पता चले कि प्राइमरी मार्केट क्या होता है, सेकेंडरी मार्केट क्या होता है, शेयर क्या होता है। शेयर में निवेश कर रहे हैं लेकिन पता ही नहीं शेयर क्या होता है। मैं शेयर होल्डर बन गया किसी कंपनी का, मुझे पता ही नहीं। और अंत में मैं ये कहना चाहता हूं कि वीडियो को इतनी मेहनत से बनाए गए वीडियो को आप लाइक करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। Thank you so much for watching this channel. Thank you, thank you so much.